जय अघोर हाड़ू। मेरे सभी दर्शक जो हमसे दिल से प्यार करते हैं और हमारी चैनल को हमेशा देखते रहते हैं, हर video में लाइक देते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, हमारे video को शेयर करते हैं, जिससे हमारी मनोबल भी बढ़ता है, उन्हीं सभी शिष्यों को और सभी साधक भाई बहन को, सभी दर्शकों को हमारी दिल से प्रणाम। चलिए, आज की जो विषय वस्तु और video जो है पूर्णतया जादूगरनी माहेंद्री यक्षिणी के ऊपर ही है। कई सारे लोगों ने जैसे ही उसका video आया, कई सारे लोगों ने हमें जीमेल के जरिए से और WhatsApp के जरिए से सवाल करना शुरू कर दिए। उनमें से पहला सवाल जो है मानव रावत जी की तरफ से, वही सवाल जो पहले ही मैंने video में बता चुका हूं। क्या है वो सवाल? ये साधना से क्या लाभ मिलता है? अब सबको मैंने पहले ही बता चुका हूं, फिर भी और एक बार जल्दी मैं बता देता हूं कि क्या-क्या लाभ मिलता है। सारे असंभव काम को संभव करने वाला है माहेंद्री जादूगरनी यक्षिणी। जैसे कि एक यक्षों की पत्नियां को यक्षिणी कहते हैं और इनका राजा जो है स्वयं कुबेर है, जो कई सारे जादुई शक्ति का मालिक है। तो इनके पास जादुई शक्ति रहने के कारण हर एक असंभव कार्य को भी ये संभव कर देते हैं। बस किसी इंसान, मरे हुए इंसान को जिंदा नहीं कर सकते हैं, इनके अंदर ये काबिलियत नहीं है। बाकी किसी भी तरीके का बीमारी ठीक कर सकता है, किसी भी तरीके का, मान लो कोई व्यक्ति विकलांग है, पैर नहीं है, हाथ नहीं है, आंख नहीं है या खराब है, उसको ठीक करने का, काला को गोरा बनाना है, गोरे को काला बनाना है, किसी व्यक्ति कुरूप है तो उसके सौंदर्य बनाना, ठीक है, कोई भी तरीके का जादू दिखाना जिसे लोग अचंभित होकर रह जाए, ये सब कर सकता है। साधक को दुश्मन से, छोटे से छोटे बड़े से बड़े दुश्मन से सुरक्षा दिलाता है जादूगरनी माहेंद्री यक्षिणी। भूतकाल वर्तमान काल के बारे में सटीक बता देता है, जादू विद्या सिखाता है अपने साधक को, साथ में सत्कर्म करता है अपने साधक के लिए। साधक के कहने के कहने पर महेंद्र जादूगरणी यक्षिणी वशीकरण, मोहन, मारण, उच्चाटन, स्तंभन, शांतिक्रम आदि करता है।
चौबीसों घंटा अपने साधक के साथ अदृश्य रूप में रह के, बाकी तो कोई देख नहीं पाएगा, साधक ही देख पाएगा, और साधक की मुसीबत से परेशान दिलाता है, मतलब मुसीबत से राहत दिलाता है और सारे परेशानी से निजात दिलाता है और साधक की सुरक्षा करता है। एक जगह से दूसरे जगह अपने साधक को गायब करके ले जाता है। ये शक्ति हर तरीके से पूर्णता देता है अपने साधक को, ठीक है, जैसे धन धान्य मान सम्मान प्रतिष्ठा सब देता है। जादू से अपने साधक को धन प्रदान भी करता है ये, ठीक। तो मानव रावत जी, आपके सवाल का जवाब आपको मिल ही गया होगा। चलिए अगले सवाल पे ध्यान देते हैं जगदीश पाल जी की तरफ से। ये साधना कौन कौन कर सकता है? मैंने जैसे कि ये भी चर्चा कर चुका हूं video में। देखिए, ये कोई इलेक्शन नहीं हो रहा है कि वोट देने के लिए, मतदान देने के लिए 18 साल जैसे उम्र की जरूरत होता है। तंत्र में ऐसा कोई उम्र नहीं है। जो व्यक्ति, कोई बच्चा भी हो, अगर सही से मंत्र उच्चारण कर सकता है, वो व्यक्ति, वो बच्चे भी साधना करने योग्य है और साधना विधि विधान को पालन करने वाला व्यक्ति ही साधना कर सकता है। कोई बुजुर्ग अगर साधना में बैठ नहीं सकता है तो वो कर नहीं सकता है, ठीक है। किसी भी उम्र का, किसी भी जाति, धर्म, औरत, बच्चे, सब कोई कर सकता है, ठीक। अगले सवाल पे ध्यान देते हैं शुभंकर दलाल जी की तरफ से। बीमारी के लिए ये साधना करना ठीक रहेगा? जैसे कि मैंने आप सबको कह चुका हूं कि ये सिर्फ बीमारी नहीं, बीमारी तो और ठीक करता है, सिर्फ साधक का ही ठीक करता है। ऐसा मत सोचिए कि, कि पूरा परिवार का ही ठीक कर देगा, ठीक है, सिर्फ साधक का। और कोई किसी भी तरीके का कमजोरी है शरीर में, जैसे हाथ नहीं है, पैर नहीं है, सब कुछ ठीक करता है। कुरूप को रूपवान बनाता है, काला को गोरा बनाता है, गोरे को काला बनाता है। हर तरीके का जादू से ये स्थायी रूप से हर एक चीजों का परिवर्तन कर सकता है, ठीक। तो अगले सवाल जो है मारांडी दीपक जी की तरफ से है, दीपक मारांडी जी जो भी है, ये साधना के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होता है या ये साधना से पूर्व और क्या-क्या करना चाहिए? देखिए, जैसे मैंने आपको video में कह चुका हूं कि 16 अभिषेक कर लीजिए शिव जी का, ये एक कार्य है, साधना से पूर्व करना है। रही बात ऊर्जा की, कोई जरूरत नहीं रहता है, ठीक है। हाँ, कोई दोष है आपके शरीर में, जैसे पितृदोष वगैरह, तो उनकी चढ़ावा देके उनको ठीक करने के पश्चात ये साधना करें।
अगले सवाल पे ध्यान देते हैं शिवांश शर्मा, माहेंद्री जादूगरिणी यक्षिणी दिखता कैसा है? क्या कोई डरावना स्वरूप तो नहीं है? देखिए शिवांश जी, हम आपको कहना चाहेंगे ये इतना खूबसूरत है जितना आपने जीवन में कभी कोई ऐसा स्त्री नहीं देखे होंगे। अप्सरा के भांति ये सौंदर्य है, शरीर से महक आता है, कोई भी इंसान इसे देखे तो आकर्षित होके ही रहता है। बस आप अपने ऊपर काबू रख के ही ये साधना करिएगा। चलिए अगले सवाल पे ध्यान देते हैं रेशमा जी की तरफ से, ये साधना को कौन से रूप में करने से ज्यादा लाभ मिलेगा? मैं एक औरत हूं। ठीक, तो रेशमा जी ये अगर आप एक औरत है तो आप माता रूप में कर सकते हैं। अगर माता है आपकी, जीवित है तो माता रूप में ना करे। अगर आपकी बहन है तो बहन के रूप में कर सकते हैं। ठीक, बहन है तो बहन के रूप में मत करे, बहन नहीं है तो बहन के रूप में करे। मेरा कहना थोड़ा सा उल्टा हो गया। रही बात कोई पुरुष ये साधना कर रहा है तो पत्नी रूप, पत्नी नहीं है तो पत्नी रूप में भी कर सकता है, या प्रेमिका रूप में नहीं कर सकते ये साधना को आप। पत्नी, बहन, माता, आपकी जो चीजों का कमी है उसी रूप में सिद्ध कर सकते हैं, या तो आप मूल रूप जो यक्षिणी का होता है उस रूप में सिद्ध कर सकते हैं। तो रेशमा कुमारी जी, जब आप एक औरत है और ये भी शक्ति एक औरत ही है, तो आप इसे माता, बहन और मूल रूप जो यक्षिणी होता है उस रूप में आप सिद्ध कर सकते हैं। ज्यादा लाभ किस रूप में मिलेगा जो आपने सवाल किए, तो मूल रूप जो यक्षिणी का होता है उसी रूप में सिद्ध करने से ज्यादा लाभ मिलेगा। अगले सवाल जो है विकास झा की तरफ से, विकास झा जी की तरफ से सवाल है, जीमेल के जरिए से सवाल पूछे थे, कितने लोगों ने सिद्ध किए? देखिए मैंने दो ही लोगों को यह साधना सिद्ध कराया अभी तक। उससे पहले मेरे गुरुजी ने किए थे और मेरे गुरुजी के पास ये शक्ति था, मुझे ये पता है, और मैंने सिर्फ दो लोगों को सिद्ध कराया है। एक तो मेरा गुरु भाई, एक मेरा शिष्य। शंकरपुर के रहने वाले मेरे गुरु भाई जो है चंद्रेश जी, एक उनको, दूसरा जो है मेरा शिष्य, इन दोनों को ही मैंने सिद्ध कराया है। शंकर जी को पहली बार में सिद्ध हुआ क्योंकि वो एक अनुभवी साधक थे। ये नया साधक भी ये साधना कर सकता है, ठीक, नया साधक भी ये साधना कर सकता है।
कोई डरावना अनुभव नहीं है, पूर्णतः एक सौम्य साधना है। मेरे शिष्य को जब मैंने ये साधना करवाया था, पहली बार में तो साधना सिद्धि नहीं हुआ था, लेकिन दूसरी बार में हो गया था। ये दो तरीके से सिद्ध होता है, एक तो प्रत्यक्ष सिद्धि, दूसरा जो है अप्रत्यक्ष रूप में भी ये सिद्ध होता है। आपको काम है से मतलब है, प्रत्यक्ष रूप में आप इसको देख भी सकते हैं और इनसे बात भी कर सकते हैं। अप्रत्यक्ष रूप में इनसे बात सब कर सकते हैं, हवा में जैसे एक आवाज आ रहा है वैसे ही सुनाई देगा अप्रत्यक्ष रूप में, लेकिन आप दिख नहीं सकते, फिर भी आपका हर काम होगा। ठीक है, तो कोई व्यक्ति सोच रहा होगा कि अगर मैं प्रत्यक्ष रूप में सिद्ध करना चाहूं तो कैसे करूं, तो उसकी मंत्रों की मतलब जिसको सिद्ध हो चुका है अप्रत्यक्ष रूप में, लेकिन सब दिख नहीं रहा है, बातचीत सब हो रहा है, तो उस इंसान को फिर से कम से कम ग्यारह माला, ग्यारह माला जो है एक हफ्ता तक करने से mahendri yaksini आप सबको दिख जाएगा। अगले सवाल देखते हैं, गगनदीप जी की तरफ से, गगनदीप सक्सेना जी की तरफ से है, क्या आप ये साधना का गारंटी लेते हो अगर नया साधक करता है तो? मैं हर एक साधना का गारंटी लेता हूं, मेरे चैनल में जितना डाला गया है। शर्त वही है, मैं जैसे जैसे कहता हूं, अगर मेरी हर वो बात मान के एक साधक साधना करता है तो मैं उसके हर एक साधना का गारंटी लूंगा। साधना सिद्ध नहीं हुआ तो मैं पैसा वापस करूंगा, साथ में ये साधना का भी गारंटी लेता हूं। ठीक है गगनदीप जी। हाँ, अगले सवाल पे ध्यान देते, जो आकाश जी की तरफ से है, साधना की पूर्ण जानकारी। देखिए पूर्ण जानकारी मैंने पहले video में दे दिया हूं, उसको देख लीजिए। यक्षिणी की उत्पत्ति कैसे किया हुआ है वो भी दे दिया हूं, उसको भी देख लीजिए। ठीक है, तो <clears throat> दोनों video को देख लीजिए। कोई भी साधना को एक video में हम पूरा नहीं करते, एक दो video और भी बनाते थे ताकि उस साधना की पूर्ण जानकारी मिले। रही बात मंत्र विधि, मंत्र और विधि विधान के लिए, पूर्ण विधि विधान के लिए हमें संपर्क कर सकते हैं WhatsApp से। ये साधना को बंद कमरे में किया जा सकता है, एक ही बंद कमरे में। और ये साधना आप जहां रहते हैं उसी घर में रह के कर सकते हैं। एक रात्रि की साधना है, ग्यारह माला जप से सिद्ध होता है। कोई व्यक्ति सामग्री चाहता है तो हमसे मंगवा सकता है, सामग्री का फीस रहेगा। मंत्र जागृत किए बिना कोई भी साधना करने से आपको लाभ नहीं मिलेगा। एक लाइन का मंत्र है, मंत्रों को जागृत करे। सभी देव को चढ़ावा दे। जो कोई व्यक्ति हमसे दीक्षा लेता है इस साधना की, तो हम क्या करते हैं, उसके नाम से कुलदेवी, पितृदेव, इष्टदेव, ग्राम देवता, स्थान देवता सबको चढ़ावा दे देते हैं, दिक्पाल, लोकपाल देवता, ताकि क्या है उसको साधना में कोई विघ्न ना हो, कोई परेशानी ना आए, आसानी से साधना सिद्ध हो जाए। फिर हम उस व्यक्ति को ओरिजिनल माला या ओरिजिनल सामग्री को भेजते हैं, माला को जागृत करके भेजते हैं ताकि साधना में वो इस्तेमाल कर सके। हमारे एक शिष्य को किसी भी तरीके का परेशानी नहीं आता है कोई भी साधना करने में। हाँ, अगले सवाल देखते हैं। देव, देवांशु जी का सवाल है, क्या ये शक्ति को हम आजीवन अपने साथ रख सकते हैं? अवश्य रख सकते हैं, किसी भी रूप में रखे रख सकते हैं। ये सात्विक देवी का अंश है, ये कोई इतनी उन्हीं शक्ति नहीं है कि इससे पीछा छुड़ाना है, ठीक।